Hello students, good morning and welcome to e learning class. Students, आज हमारा टॉपिक है हमारा सेम चैप्टर बचपन, जिसकी लेखिका हैं कृष्णा सोबती। तो प्रीवियस वीडियो में हमने बचपन चैप्टर की रीडिंग की थी और आज हम इसके क्वेश्चन आंसर हैं उन्हें कंप्लीट करेंगे। तो हमने जब चैप्टर की रीडिंग करी थी तो उसमें हमने पढ़ा था कि जो कृष्णा सोबती हैं, जो लेखिका है, वो हमें अपने बचपन के बारे में बताती हैं कि उनका बचपन और हमारा बचपन किस तरीके से अलग-अलग है, कितना अंतर उनके बचपन में और हमारे बचपन में आ चुका है, उन्हें क्या पहनना, क्या खाना अच्छा लगता था या फिर क्या काम उनके थे जो उन्हें खुद ही करने पड़ते थे। ऐसी बहुत सारी बातें हैं वो जो अपने बचपन के बारे में बताती हैं। हर किसी व्यक्ति का बचपन वो अलग-अलग होता है, तो वैसे ही लेखिका अपने बचपन के बारे में हमें बताती हैं। तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या-क्या काम करती थी? इतवार मीन्स रविवार को क्या-क्या काम करती थी? अपने जूते पॉलिश करना और उनको धोना, मोजे धोना और जूतों को पॉलिश करना, वो जो उसके काम थे वो फिक्स थे, मीन्स वो काम उन्हें खुद ही करने पड़ते थे, उन कामों को कोई और दूस-, दूसरा नहीं कर सकता था। जैसे कहते हैं ना, कोई काम हमें सौंप दिया गया है, एक जिम्मेदारी देना, तो वो हमें ही करनी है। तो वैसे ही उनके काम निश्चित कर दिए गए थे कि उन्हें अपने जूतों पर पॉलिश करनी है और उन्हें साफ करके चमकाना है। तो सेकंड क्वेश्चन है, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। ये बात कौन कहती है? लेखिका कहती है। इस बात के लिए लेखिका क्या-क्या उदाहरण देती है? क्या-क्या उदाहरण दिए गए हैं? क्या-क्या उदाहरण दिए गए हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि लेखिका के समय और हमारे समय में काफ़ी दूरी आ चुकी है। देखिए, उनके समय में और हमारे समय में काफ़ी दूरी आ चुकी है, वो हम इस बात से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो लेखिका पैदा हुई थी पिछली शताब्दी में, और पिछली शताब्दी सौ साल की होती है, तो देखिए बहुत अंतर हो जाता है। तो लेखिका बताती हैं कि जो समोसे और कचौड़ी हैं वो किस में बदल गई हैं? पेटीज में बदल गई हैं। कुल्फी है वो आइसक्रीम में बदल गई है। खसखस और सहसूत के शरबत किस में बदल गए हैं? कोक और पेप्सी में। उसके बाद वो बताती है कि पहले कुछ घरों में ग्रामोफोन हुआ करते थे, लेकिन आज सभी घरों में क्या पाए जाते हैं? रेडियो और टेलीविज़न। और टेलीविज़न भी बदल गया है और ज़्यादातर अब किसका प्रयोग किया जाता है? मोबाइल फ़ोन का प्रयोग अधिकतर बच्चे या फिर बड़े करते हैं और उसमें हमारे लैपटॉप और कंप्यूटर भी शामिल है। तो देखिए, इतनी सारी चीज़ों में बदलाव आ चुका है और हम कपड़ों में भी बदलाव देख सकते हैं। नेक्स्ट है, पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा। पहला क्वेश्चन तो यही उठता है कि चश्मा क्यों लगाना पड़ा? क्यों लगाना पड़ा? उनकी आंखों में तकलीफ होने की वजह से। और देखिए, तकलीफ क्यों हुई? कि वो दिन के बजाय रात को पढ़ना उन्हें अच्छा लगता। उसके बाद चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते? तो देखिए, चचेरे भाई क्या होंगे? जो चाचा जी के बच्चे, उन्हें बोला जाएगा चचेरे भाई बहन। तो वो उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते थे? सूरत बनी लंगूर की। क्यों? क्योंकि जब कोई इंसान पहली बार अपने चेहरे के साथ कुछ करता है तो वो अजीब लगता है खुद को भी और दूसरों को भी। तो लेखिका को खुद को भी थोड़ा अजीब लगता था। उन्होंने जब चश्मा पहना और उनके भाई बहनों ने जब उन्हें देखा तो वो उनका मजाक उड़ाने लग उड़ाने लग गई। कहने लगे कि तुम्हारी जो शकल शक्ल है वो बंदर की शक्ल जैसी लग रही है। उसके बाद नेक्स्ट है, लेखिका अपने बचपन में कौन कौन सी चीज़ें मज़े ले लेकर खाती? कौन कौन सी चीज़ें? देखिए, चेस्टनट, खसखस और सहतूत का शरबत, फालसे, आइसक्रीम, चॉकलेट, चना जो चना जो वो बहुत मज़े ले लेकर खाती थी। उसके बाद बोला गया कुछ फलों के नाम। अब देखिए, इतनी सारी चीज़ें वो मज़े लेकर खाती, उसमें से फल कौन कौन से हैं? खसखस, सहतूत, फालसे और चेस्टनट, ये उसके फल हैं जो उसकी चीज़ों में शामिल हैं। यहाँ पर आपको सॉल्यूशन दिया गया है। उसके बाद आपके एमसीक्यू क्वेश्चन। फर्स्ट, बचपन संस्मरण की लेखिका कौन है? कृष्णा सोबती। लेखिका ने पाठ में अपनी किस उम्र का वर्णन किया है? बचपन का। लेखिका कब पैदा हुई थी? पिछली शताब्दी में। और शताब्दी कितने वर्ष की होती है? सौ वर्ष की। लेखिका बचपन में कैसे कपड़े पहनती थी? बचपन में पहनती थी बच्चों रंग बिरंगे, और जैसे जैसे वो सयाना महसूस करने लगी तो हल्के रंग के। उसके बाद लेखिका विशेष रूप से किस कपड़े को याद करती हैं? देखिए यहाँ पर कपड़े का दूसरा नाम भी लिया गया था, वस्त्र। तो फ्रॉक को, और फ्रॉक में वो बहुत सारी फ्रॉक में डिज़ाइन भी बताती हैं, वो भी आपने याद रखना है। लेखिका को बचपन में खुद क्या धोने पड़ते थे? अपने मोजे मीन्स जूते। बचपन में पैरों में छाले क्यों पड़ जाते थे? नए जूते पहनने पर, क्योंकि पहले जूते आरामदायक नहीं होते थे। तो उनका क्या इलाज होता था? अपने जूतों में कॉटन रखना मीन्स रुई रखना।
नेक्स्ट है, प्रस्तुत पाठ में किस बच्चे का नाम लिया गया है? तो देखिए बच्चे का नाम है सरवर। शनिवार के दिन क्या पीना लेखिका के लिए मुश्किल काम था? Castor oil. उन दिनों कुछ घरों में क्या थे? ग्रामोफोन। सहतूत, फालसे और खसखस के शरबत किसमें बदल गए हैं? कोक, पेप्सी में। लेखिका के भाई बहनों की ड्यूटी शिमला में क्या क्या करने के लिए लगी होती या क्या लाने के लिए? ये यहाँ पे आएगा बच्चों, क्या लाने के लगी होती थी? ब्राउन ब्रेड लाने की। लेखिका छोटी सी चढ़ाई करने पर कहाँ पहुँच जाती? गिरजा के मैदान में। लेखिका को हफ़्ते में एक बार क्या खरीदने की छूट थी? चॉकलेट। उसके बाद है, लेखिका को शिमला के किस फल की बहुत याद आती है? काफल की। और काफल का स्वाद खट्टा मीठा। देखिए यहाँ पर ऑप्शन में देखिए खट्टे मीठे फल दिया हुआ है, तो आपने याद रखना खट्टे मीठे फल दे रखा है तो खट्टा मीठा फल जो स्वाद है वो किसका है? काफल का। तो आपने फल का ही नाम लिखना है। चना खालिस्तान गरम बाबू में लाया मजेदार, पंक्ति को पूरा कीजिए। चना ज़ोर गरम। उसके बाद लेखिका ने बचपन में शिमला में कहाँ पर बहुत मजे किए थे? रिज पर। लेखिका ने पाठ में किस प्रकार का नाम लिया है? ईशु। और ईशु किसके भगवान हैं? ईसाइयों के, जिस जिनकी चर्च में पूजा की जाती है। और देखिए ईशु भगवान का ही नाम है, भगवान का ही रूप है। तो दुकान के शोरूम में किसका मॉडल बना हुआ था? ट्रेन का। शिमला में आँखों के डॉक्टर कौन थे? अंग्रेज। लेखिका के भाई के अनुसार उनकी शक्ल कब लंगूर जैसी लगती थी? चश्मा पहनने पर। नेक्स्ट है, काफल का स्वाद किस प्रकार का होता? खट्टा मीठा। पहले इतने आरामदेह क्या नहीं होते थे? जूते। सुभीते शब्द का उचित अर्थ क्या है? सुविधाजनक। और शुभीते शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया था? जूतों के लिए ही प्रयोग किया गया था। लेखिका को चश्मा क्यों लगा था? आँखों में तकलीफ के कारण। और तकलीफ क्यों हुई? कि जब वो दिन के बजाय रात में पढ़ती। तो स्टूडेंट्स, चैप्टर टू बचपन, लेखिका कृष्णा सोबती, उसके क्वेश्चन आंसर के साथ में कंप्लीट होता है।